सोलन की मारोड पर सडक से मकान की छट पर जागरी एक पिकप ये घटना तब घटी जब पिकप का चालक गारी को सडक पर खड़ा कर बैंक में गया हुआ था अचानक गारी अपने आप चल पड़ी और साथ लगते घर की छट पर जागरी गाड़ी चालक जब बैंक से काम करवा कर बापस लोटा तो सड़क के पास भीड देखकर वैबी वहाँ पे पहुंचा तो देखा कि उसकी अपनी ही गाड़ी नीचे गिरी पड़ी है जिससे उसे यह एहसास हुआ कि जब उसने गाड़ी सरक पर खड़ी की थी तो साइद उससे पिकप की हैंड़रेक ठीक से नहीं लग पाई थी और जिसके चलते पिकप मकान पर जागरी आपको बता दे कि जहां पर यह घटना घटी थी बैस सबसे भीड़वाडवाला इलाका है और सैंकडो गाड़ियां यहां से निकलती रहती हैं गनिमत यह रही कि जब यह घटना घटी तो उसकी चपेट में कोई नहीं आया अधिक जानकारी देते हुए कार चल्क ने बताया कि बैयपने जरूरी काम से बैंक में गया हुआ था और उसने अपनी गाड़ी सड़क किनारे पार्क कर दी थी सड़क किनारे भीड लगी तो बहां जाकर देखा कि उसकी गाड़ी मकान के चट पर गिरी हुई थी चालक ने माना कि शाहिद वे जल्दवाजी में गाड़ी की हैंडवेक लगाना भूल गया था